दोस्तों नमस्कार, E and I Guru channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम inverter battery के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि battery के अंदर पानी कैसे डाला जाता है और battery के अंदर पानी डालने का सही तरीका क्या होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा कि दोस्तों यदि हमें पता नहीं होता है कि battery के अंदर कितना पानी डालना चाहिए, पानी कब डालना चाहिए, तो उस कंडीशन में यह होता है कि हम inverter battery के अंदर कभी पानी ज़्यादा डाल देते हैं तो कभी पानी कम डाल देते हैं, तो उससे हमारी battery की जो लाइफ होती है वो कम हो जाती है और battery जल्दी ख़राब हो जाती है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक लुमिनस की battery ली है और लुमिनस की battery के पास में हमने एक बोतल पानी लिया है। दोस्तों ये पाँच लीटर की बोतल है जो मार्केट से आसानी से मिल जाती है। तीस से चालीस रुपये के अंदर इस बोतल का पानी आपको मिल जाता है। अब जैसा कि हमारी battery यहाँ पर रखी हुई है और इस battery के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऊपर की साइड बहुत सारे इंडिकेशन दिए हुए हैं और इन इंडिकेशन से ही हमें पता चलता है कि battery के अंदर पानी कम हो गया है या फिर battery के अंदर पानी ख़त्म हो गया है। जैसा कि यहाँ पर जो हमने battery ली है इसमें यह इंडिकेशन है। इस इंडिकेशन के अंदर दो लाइनें होती है। यदि आप अपनी battery के अंदर देखेंगे तो उसके अंदर भी दो लाइन होगी। यहाँ सबसे नीचे एक रेड कलर की लाइन होती है और ऊपर की तरफ ग्रीन कलर की लाइन होती है। और ये जो इंडिकेशन है, यह इंडिकेशन हमारी battery के अंदर जो पानी होता है उसके ऊपर तैरते रहते हैं। इन इंडिकेशन को मैं एक बार आपको निकाल के बता देता हूँ कि यह किस तरीके से होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन इंडिकेशन के नीचे फोम लगी हुई है। यह फोम हमेशा पानी के ऊपर तैरती रहती है। जैसे ही पानी कम होता है तो यह फोम नीचे चली जाती है और हमारे इस इंडिकेशन के अंदर लो का सिंबल दिखने लग जाता है। यदि inverter battery के अंदर ये इंडिकेशन ग्रीन लाइन से नीचे चले जाते हैं तो हमें battery के अंदर पानी डालने की आवश्यकता होती है। battery के अंदर पानी डालने से पहले आपको यह सारा एरिया साफ़ करना होगा ताकि battery के अंदर किसी भी तरह की गंदगी ना जाए। अब battery के अंदर पानी डालने के लिए आपको ये जो येलो कलर के ढक्कन दिख रहे हैं इन्हें खोलना होगा। यहाँ पर आपको जितने भी येलो कलर के ढक्कन दिख रहे हैं इन सब के अंदर आपको पानी डालना होता है, यानी इन सब के अंदर अलग-अलग सेल लगे होते हैं और इन सब के जो इंडिकेशन है वो यहाँ पर दिए हुए हैं। यदि जिस सेल का पानी कम हो जाता है तो उसके अंदर हमें पानी इस ढक्कन को खोल कर डालना होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक बोतल पानी लिया है, इसमें टोटल पाँच लीटर पानी है और जितनी आवश्यकता होगी उतना पानी ही हम battery के अंदर डालेंगे। ये दोस्तों डिस्टिल्ड वाटर होता है जो आप घर पर भी बना सकते हैं। यदि आपके घर में आरओ है तो आप आरओ का पानी भी battery के अंदर यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ साथ बरसात का पानी भी दोस्तों battery के अंदर यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया है कि आप घर पर पानी कैसे बना सकते हैं, तो वो वीडियो देखकर भी आप आसानी से battery के लिए पानी तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों आप इसके अंदर देख सकते हैं यहाँ पर जो इंडिकेशन है वह बहुत नीचे चला गया है, मतलब ग्रीन लाइन से नीचे चला गया है। तो इसके अंदर हमें पानी टॉपअप करने की आवश्यकता है। सबसे पहले हम इस battery का ढक्कन खोल लेंगे। मैंने ये येलो वाला ढक्कन खोल लिया है। खोलने के बाद दोस्तों आप इसके ऊपर कुछ कुप्पी लगाकर या फिर डायरेक्ट भी पानी डाल सकते हैं। डायरेक्ट पानी डालते वक्त आपको ध्यान रखना होगा कि पानी इधर उधर ना फैले।
दोस्तों, पानी डालते वक्त आपको यह ध्यान रखना होगा कि पानी battery के अंदर ज़्यादा ना हो जाए। यदि battery के अंदर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो वह पानी बाहर निकलेगा और पानी बाहर निकलकर आपके सेल को या फिर आपकी battery को ख़राब कर सकता है। और इसके साथ साथ यदि पानी बाहर निकलेगा तो आपकी battery की जो बैकअप है और battery की जो लाइफ है वो भी कम हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने इस battery के अंदर पानी डाल लिया है। आप देख सकते हैं यह जो इंडिकेशन है यह ऊपर की तरफ आ गया, मतलब ग्रीन पर आ गया है। कभी-कभी दोस्तों क्या होता है कि यह इंडिकेशन battery के अंदर फंस जाते हैं, तो हम जब पानी इसके अंदर टॉपअप करते हैं तो उससे पहले हमें इन इंडिकेशन को थोड़ा हिला लेना चाहिए ताकि यह प्रॉपर पानी को शो करें कि कितना पानी इस battery के अंदर जा रहा है। नहीं तो हम battery के अंदर पानी डालते रहेंगे और battery के अंदर ज़्यादा पानी होने से battery के सेल वीक हो जाएंगे और battery की लाइफ भी कम हो जाएगी। अब यहाँ पर हमने battery के अंदर पानी टॉपअप कर लिया है। आप देख सकते हैं यह जो इंडिकेशन पहले रेड पर जा रहा था अब वो वापस ग्रीन लाइन पर आ गया है। इसी तरीके से हम इस battery के अंदर सारे जो सेल हैं उनको चेक कर लेंगे कि किसके अंदर पानी कम हुआ है, जिसके अंदर भी कम हुआ है उसके अंदर हम पानी टॉपअप कर लेंगे और पानी का लेवल हमेशा ग्रीन लाइन तक होना चाहिए। दोस्तों, battery के अंदर पानी डालते वक्त आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि यदि आपकी battery पूरी तरीके से डेड है तो आपको पानी battery के अंदर टॉपअप नहीं करना चाहिए, क्योंकि battery यदि डेड हो गई है और यदि हम उसके अंदर पानी टॉपअप कर लेंगे और जब battery वापस से चार्ज होगी तो उस कंडीशन के अंदर battery के अंदर जो पानी है वह फैलेगा और पानी हमारी battery से बाहर निकलकर ज़मीन पर आ जाएगा, जिससे battery के सेल वीक हो जाएंगे। और दोस्तों, जब battery डेड पड़ी होती है तो battery के अंदर जो पानी होता है वह ऑटोमेटिक कम हो जाता है और जैसे ही battery चार्ज होती है तो पानी फैलता है। तो battery के अंदर जब भी आप पानी डालें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि battery हमेशा चालू कंडीशन में ही हो। अब यदि हम battery के अंदर पानी टॉपअप कर लेते हैं तो उसके बाद हमें battery के ढक्कन को वापस लगा देना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों, battery के अंदर हमेशा डिस्टिल्ड वाटर ही डालना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि battery के अंदर पानी कब डालना चाहिए, पानी कितना डालना चाहिए और पानी डालने का सही तरीका क्या है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। और दोस्तों, इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.